नमस्कारम बड़कम कैसी हो लड़कियों तो आज हम जो फेस योगा करने वाले हैं वो एक तोरो ताजा चेहरे का फेस योगा करेंगे आप पैसे कई लोग मुझे पूछते हैं कि मेरी स्किन का राज क्या है तो मेरी स्किन का राज है बहुत सारी अच्छे अच्छे पल खाना बहुत सारी हरी हरी सबजिया खाना और हफते में कम से कम पांच दिन वरक आउट करना और उसमें से एक रूटीन है हफते में 3 दिन चार दिन फेस योगा भी करना तो चलिए आज कुछ फड़ा फट से मैं आपको बताती हूँ कि जो मैं अपने रूटीन में इंक्लूड करत ठीक उसी तरह हम अपने फेस का भी वाम अप करेंगे और याद रखिए हमें जो भी करना है तीत बार करना है तीन बार करने का रीजन यह है कि जब हमारे तीन सेट पूरे होते हैं तो हमारे एक्सरसाइस का वाल्यूम उस लेवल पे आ जाता है कि वो हमें एफेक्टिव होत है तो लेट स्टार्ट सबसे पहला वाम अप है हमारा फर्स्ट वाम अप वह होगा अपने चेहरे को सिकुड़ना बिल्कुल तेज बड़ी अजीब सी शकल दिखती है पर क्या करें फेस योगा में आप दिखते हो लेकिन इसके बाद जो दिखते हो वह सब पूछते रह जाते हैं तो यह था अपने चेहरे को बिल्कुल कस के सिकुड़ लो स्कुईज करो दूसरा होगा टैपिंग टैपिंग इसलिए क्यू कि यह सुबह भी आप कर सकते हो स्पेशली मैं यह तप करती हूँ जब अपना ब्रश करके पूरा हो जाता ना उस वक्त मैं टैपिंग करती हूँ लेकिन चेहरे के हर हिस्से को अलग तरीके से टैपिंग करना है जैसे आप जब शुरू करोगे तो यहां पर दीरे दीरे दी लेकेट होता है तो बड़े ही आराम से टैप करोगे यहां पर थोड़ इससे कि और क्योंकि यह निजला हिस्सा जो है इस पर हम कभी ध्यान नहीं देते इसलिए यहां पर थोड़ा जोर लगां कर दो यह वह गया दूसरा यह हमारा वर्म उप हो चुका है पहले में हम सिखुड़ेंगे दूसरे में हम टापिंग करेंगे पूरे चहरे पे याद रखिए आपको तीन बार करना है फिर जो हमारा पहला मेन एक्सेसाइज है वो पानी के साथ करेंगे ठीक है अब पानी पीएंगे पी लीजे पानी को गटक लीजे तो आपको जो है यहाँ पे स्ट्रेच महसूस होना चाहिए यहाँ और जब आप ऊपर देखोंगे तो कोशिश कीजिए कि आप अतने लिप्स को ऐसे रखेंगे तो यह था हमारा पहला जिसमें आप पानी पीओगे ऊपर देखोंगे स्ट्रेच को फील करोगे ठीक इसमें इसी तरह आप इसे दो बार रिपीट करोगे आपकी जो कपैसिटी है बीस काउंट तक पंद्रा काउंट तक उस हिसाब से आप पंद्रा-पंद्रा काउंट तीन बार रखें दूसरा एक्सरसाइज है हवा को बच्पन में नहीं हम करते थे हवा यहां से वहां घुमाना फेस में यह है दूसरा वाला यह हो गया हवा घुमाना ठीक उसी तरह हम अपने लिप्स के उपर नीचे मतलब चिन और अपर लिप में भी हवा घुमाएंगे यह हवा घुमाने से जो है मसल्स को एक अच्छा स्प्रेच भी मिलता है बलड सर्कुलेशन भी इंप्रूव होता है ऑक्सिजन के मिलने की वज़े से नाचरली कुछ दिनों में आपको एक गलो मैसूस होने लगता है आपकी स्किन में ठीक है अब अगला वाला जो हम करेंग वह है कुछ पॉइंट से जिनने हम प्रेस करेंगे पहला पॉइंट है बिलकुल अपके कॉलर बोन के ऊपर यह है आपका कॉलर बोन इसके ठीक ऊपर प्रेस करेंगे आपको यह फील होना चीए कि आप यहां पर थोड़ा सा प्रेशर लगा रहे हो आप इसे लगबग 10 से 15 स तक होल्ड करेंगे यह पहला पॉइंट है दूसरा है ठीक आपके कानों के पीछे इन दो उंगलियों से और आप रोल करोंगे तीसरा पॉइंट है आपके लिप से दो फिंगर डिस्टेंस ठीक यहां चौथा पॉइंट है आखों के यहां क्लोज यूर आइज और आखरी पॉइंट है ठीक आखों के नीचे लेकिन यहां पर बिल्कुल भी प्रेशर नहीं डालना है जेंटली ठीक है और जो सबसे आखरी हम करेंगे वो है रिलाक्स हम इन 4 फिंगर को यूज करेंगे यहां पर थोड़ा सा जेंटल मसाज पॉर्हेट पर और ठीक उसी तरह पॉर्हेट पर जेंटल मसाज नीचे आएंगे फिर यहां पर जेंटल मसाज करेंगे और जो हम दिन बर मोबाइल देखते रहते हैं, कम्प्यूटर, टीवी या किसी ना किसी डिवाइस को लेके चलते हैं, हमारा जो शोल्डर है, नेक है, इस हिस्से में काफी टेंशन रहता है, जिसको या तो आप फेस योगा के साथ करें, या सोने से पहले, आप ये चार उंग और ओल्या यूज़ करेंगे, बिल्कुल यक के पीछे मसाज करेंगे और आगे लाएंगे, फिर से मसाज करेंगे, आगे लाएंगे, तो इन चार ओल्ले उंगे यूज़ करके, ऐसे रोल्लिंग एक्षण में मसाज करके, एक जेड़ल प्रशर देके आगे आना है, तो यह हमारा रिजुविनेटिंग फेस योगा पहला वीडियो अगर आप चाहते हो कि कुछ फेशिल पैट के लिए भी लाए तो प्लीज डॉप में इन कमेंट्स दुबारा मिलेंगे नमो नारायना